नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
विधानसभा में पहली बार आयोजित दो दिवसीय झारखंड छात्र सांसद पर बोले सीएम हेमंत। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो, मुख्यमंत्री Hemant Soren एवं संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने झारखंड विधानसभा में आयोजित दो दिवसीय प्रथम छात्र संसद 2021 का दीप प्रज्वलित कर विधिवत उद्घाटन किया। बता दें, इस झारखंड छात्र संसद में राज्य के विभिन्न जिलों के विश्वविद्यालयों से चयनित 24 छात्र छात्राएं शामिल हो रहे हैं। इस मौके पर झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो, सीएम Hemant Soren, संसदीय कार्य मंत्री आलमगीर आलम ने कहा कि उनका उद्देश्य विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका से अवगत कराना है। झारखंड विधानसभा अध्यक्ष रविन्द्रनाथ महतो ने कहा कि राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren देश के युवा मुख्यमंत्रियों में से एक हैं। युवा मुख्यमंत्री होने के नाते राज्य के युवाओं के अंदर क्षमता का विकास किस प्रकार हो, इसे लेकर मुख्यमंत्री हमेशा गंभीर रहते हैं। मौसम पूर्वानुमान में बताया गया है कि अगले एक सप्ताह तक मौसम शुष्क बना रहेगा। हालांकि राज्य के सभी जिलों में अगले दो से तीन दिनों में रात के तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। इसके साथ ही उत्तर पश्चिमी जिले पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार और लोहरदगा में दो से तीन दिनों के अंदर तीन डिग्री तक तापमान में गिरावट दर्ज की जाएगी। वहीं मौसम विभाग के अनुसार अक्टूबर के महीने में राज्य के तापमान और बारिश की स्थिति सामान्य रही है। पक्ष विपक्ष दोनों मिलकर तय करते हैं देश व राज्य की दिशा, सीएम हेमंत। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने झारखंड विधानसभा द्वारा आयोजित छात्र सांसद 2021 के लिए चयनित छात्र छात्राओं को उनकी सामाजिक जिम्मेदारी का एहसास कराया। मुख्यमंत्री ने शनिवार को झारखंड विधानसभा के सभागार में छात्र सांसद के उद्घाटन सत्र में चयनित नौजवानों को विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के महत्व के बारे में बताया। उन्होंने पक्ष और विपक्ष की भूमिका को भी छात्र छात्राओं से साझा किया। उन्होंने कहा, पक्ष विपक्ष दोनों मिलकर देश व राज्य की दिशा तय करते हैं। सदन में जो कानून बनते हैं, देश व राज्य उसी रास्ते पर आगे बढ़ता है। झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के दूसरे दिन दिखाई जाएगी तेरह देशों की चौदह फिल्में। झारखंड अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के दूसरे दिन फिल्मों की स्क्रीनिंग की जाएगी। इसमें दुनिया के तेरह देशों की चौदह फिल्में दिखाई जाएगी। इसमें भारत, इटली, अमेरिका, स्विट्जरलैंड, चीन, Australia, Iran, Argentina, Sri Lanka, Kosovo, Canada और ब्राज़ील की फिल्में दिखाई जा रही है। बता दें, इसमें सबसे ज़्यादा भारत के विभिन्न राज्यों से आए शॉर्ट फिल्म और डॉक्यूमेंट्री दिखाई जाएंगी। इसके साथ ही शाम पाँच बजे के बाद आदिवासी रैप वॉक का आयोजन किया जा रहा है। इसमें आदिवासी पारंपरिक परिधान में मॉडल रैप वॉक करेंगी।
पटना दुर्ग छठ स्पेशल ट्रेन की बुकिंग खुलते ही सीटें फुल। आगामी चार नवंबर को दीपावली है, इसके एक सप्ताह बाद दस को छठ महापर्व है। इस दौरान ट्रेनों में भीड़ बढ़ रही है, इसके लिए रेलवे ने तैयारी कर ली है। कई ट्रेनें कोडरमा होकर चलेंगी। रेलवे ने दुर्ग से पटना के लिए छठ स्पेशल ट्रेन को मंजूरी दी है। बता दें, दुर्ग से सात नवंबर और पटना से आठ नवंबर को ट्रेन चलेंगी। स्पेशल ट्रेन की घोषणा के साथ ही टिकटों की बुकिंग भी शुक्रवार को शुरू हो गई। सेकेंड सीटिंग से सेकेंड एसी थर्ड की सभी सीटें पटना से हाउसफुल हो गई है। सुविधाओं के हिसाब से रांची एयरपोर्ट पूर्वी भारत में टॉप पर। एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल के प्रथम चरण की सर्वे रिपोर्ट जारी हो चुकी है। इसमें एक सप्ताह में बिरसा मुंडा एयरपोर्ट में आने वाले 350 यात्रियों से उनकी राय ली गई। इसमें यात्रियों ने कहा कि अन्य शहरों के एयरपोर्ट की तुलना में बिरसा मुंडा एयरपोर्ट तक आने जाने के लिए रेल और बस मार्ग का सुगम साधन है। साथ ही एयरपोर्ट में बेहतर पार्किंग की सुविधा है और चेकिंग के बाद यात्रियों के बैठने वाले स्थान से शौचालय व विमान तक जाने का बेहतर सुविधा है। साथ ही एयरपोर्ट चेकिंग अधिकारियों व एयरपोर्ट के कर्मियों का व्यवहार भी बेहतर है। जे टेट परीक्षा मामला पहुँचा हाईकोर्ट। झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करने के लिए डीएलएड और बीएड पास अभ्यर्थियों ने झारखंड हाई कोर्ट में याचिका दायर की है। झारखंड में पिछले पाँच साल से जेटेट परीक्षा का आयोजन नहीं हुआ है, जिससे लाखों शिक्षक प्रशिक्षण प्राप्त अभ्यर्थी प्रभावित हैं। बता दें, डीएलएड बीएड पास अभ्यर्थी के नेतृत्वकर्ता महिपाल महतो ने कहा कि डीएलएड और बीएड पास अभ्यर्थी इतने लंबे समय से टेट का आयोजन नहीं होने से बेरोजगार पड़े हैं। अभ्यर्थियों को प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने का मौका नहीं मिल पा रहा है। मैट्रिक इंटर बोर्ड परीक्षा के सैंपल पेपर से विद्यार्थियों को मिलेगी राहत। दसवीं और बारहवीं बोर्ड की टर्म वन परीक्षा को लेकर सीबीएसई ने सैंपल पेपर जारी कर दिया है। बता दें, इससे विद्यार्थियों को काफ़ी हद तक राहत मिलेगी। पहली बार दो टर्म में बोर्ड परीक्षा आयोजन की जा रही है। इस बार परीक्षा के पैटर्न और अंक के नियमों में कुछ बदलाव किए गए हैं, जिसे लेकर विद्यार्थियों को काफ़ी असमंजस की स्थिति थी। विद्यार्थियों का कहना है कि सैंपल पेपर मिल जाने से काफ़ी कुछ जानकारी मिल रही है। सरकार आंदोलनकारियों को संकल्प के अनुसार सम्मानित करे। झारखंड आंदोलनकारी मोर्चा के केंद्रीय समिति ने सरकार से मांग की है कि सरकार द्वारा लिए गए संकल्प के अनुसार चिन्हित आंदोलनकारियों को मोराबादी मैदान में झारखंड स्थापना दिवस के अवसर पर प्रतीक चिन्ह एवं प्रमाण पत्र प्रदान करते हुए सम्मानित किया जाए। शुक्रवार को उक्त बिंदु पर आंदोलनकारी मोर्चा की बैठक केंद्रीय संयोजक मुमताज अहमद खां की अध्यक्षता में हुई। झारखंड में कोरोना के मामले एक बार फिर से घटने लगे हैं। बता दें, झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तिरानवे है। भारत में बारह हजार नौ सौ बारह नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख तिरपन हजार तिरासी है।
खूंटी में एकलव्य विद्यालय का शिलान्यास। खूंटी सदर प्रखंड के बिरहो पंचायत के रेवा गांव में एकलव्य विद्यालय का निर्माण किया जाएगा। बता दें, सोमवार की सुबह ग्यारह बजे दिन को एकलव्य विद्यालय का निर्माण कार्य का शिलान्यास स्थानीय सांसद सह केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा तथा विधायक सह पूर्व मंत्री नीलकंठ सिंह मुंडा संयुक्त रूप से करेंगे, जिसकी तैयारी पूरी कर ली गई है। भाजपा के मंडलों के अध्यक्ष, पदाधिकारी, सदस्य, कार्यकर्ता और खूंटी के आम जनता शामिल होंगे। रांची डीसी ने पीएसए प्लांट का लिया जायजा। रांची के उपायुक्त छवि रंजन शनिवार को बुड्डू अनुमंडलीय अस्पताल पहुंचे। इस क्रम में उन्होंने आपातकालीन सेवा के लिए तैयार पीएसए प्लांट का भी जायजा लिया, जहां पर टेक्नीशियन को अनुपस्थित पाया। उन्होंने नाराजगी जाहिर करते हुए जल्द कार्रवाई करने की बात कही। बता दें, रांची डीसी छवि रंजन से स्थानीय समाजसेवी कवई नायक एवं रंजीत महतो समेत अन्य ने पुराने बुड्डू नगर स्थित अनुमंडलीय अस्पताल के भवन में भी चिकित्सा व्यवस्था सुनिश्चित करने की मांग की। झारखंड में अपराध बढ़ा। राज्य में हो रही आपराधिक घटनाओं में वर्ष 2020 की अपेक्षा 2021 में कमी आई है। बता दें, पुलिस मुख्यालय में 27 अक्टूबर को डीजीपी की बैठक के बाद जनवरी 2020 से सितंबर 2020 और जनवरी 2021 से सितंबर 2021 के दौरान विभिन्न जिलों में आपराधिक मामलों को लेकर दर्ज केस के आधार पर तैयार तुलनात्मक रिपोर्ट के आधार पर हुई है। आंकड़ों की माने तो वर्ष 2020 में राज्य के विभिन्न थानों में छियालीस हज़ार सात सौ नब्बे केस दर्ज हुए थे। वहीं 2021 में कुल पैंतालीस हज़ार छः सौ सतहत्तर केस दर्ज किए गए हैं। रैगिंग के मामले पर झारखंड के सभी विश्वविद्यालय सख्त। सभी विश्वविद्यालय, कॉलेजों व संस्थानों में अब विद्यार्थियों को एंटी रैगिंग के लिए संशोधित फॉर्मेट में ऑनलाइन शपथ पत्र जमा करना अनिवार्य किया गया है। बता दें, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने भी सभी विश्वविद्यालय, कॉलेजों व संस्थानों को पत्र भेजकर इसे लागू करने का निर्देश दिया है। ओबीसी को 27 प्रतिशत आरक्षण पर बोले रामेश्वर उरांव। झामुमो बेईमान पार्टी नहीं है, असल में कुछ नेता बेईमान होते हैं। अगर कांग्रेस का कोई नेता झामुमो को बेईमान कहता है तो यह गलत है। कोई भी राजनीतिक पार्टी बेईमान नहीं होती, उस पार्टी में रहने वाले कुछ लोग बेईमान होते हैं। ये बातें झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने सर्किट हाउस में पत्रकार वार्ता में कही। इस दौरान उन्होंने भाजपा पर निशाना साधते हुए महंगाई, ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण और सहायक पुलिस के मसले पर भी अपनी राय रखी। झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि भाजपा ने राज्य में लंबे समय तक राज्य किया, परंतु काम नहीं किया। कांग्रेस व झामुमो की सरकार ने बहुत कम समय में राज्य के लिए बेहतर काम किया है। महंगाई अगर है तो इसके पीछे केंद्र सरकार दोषी है। ओबीसी को सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण देने के लिए राज्य सरकार पहल कर रही है।
लोहरदगा उपायुक्त लोहरदगा उपायुक्त सह जिला निर्वाचन पदाधिकारी दिलीप कुमार टोप्पो की अध्यक्षता में मतदाता सूची का विशेष संक्षिप्त पुनरीक्षण कार्यक्रम 2022 के प्रभावी कार्यान्वयन के लिए सभी राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों के साथ बैठक हुई। बैठक में बताया गया कि मतदाता सूची के ड्राफ्ट का प्रकाशन एक नवंबर को किया जाएगा। एक नवंबर से 30 नवंबर तक नाम जोड़ने के लिए प्रपत्र छः, नाम हटाने के लिए प्रपत्र सात तथा नाम पता संशोधित हेतु प्रपत्र आठ व बूथ परिवर्तन हेतु प्रपत्र आठ द्वारा कार्य चलाया जाएगा। दिल्ली की तर्ज पर रांची में भी अवैध इमारतों को नियमित करने की मांग। राजधानी में तकरीबन एक लाख अट्ठासी हजार इमारतों को नियमित करने के लिए सरकार एक और मौका दे, इसे लेकर आवाज़ उठने लगी है। कहा जा रहा है कि एक साथ इतनी बड़ी संख्या में इमारतों पर कार्रवाई मुमकिन नहीं है, इसलिए सरकार इन इमारतों को नियमित करे, जिससे जहां सरकार को फायदा होगा उसे राजस्व मिलेगा, तो वहीं इमारतों के मालिकों का भी टेंशन दूर हो जाएगा। लोग रांची को दिल्ली की तर्ज पर मालिकाना हक देने की बात कह रहे हैं। धन्यवाद।